हेलो, आपका स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। तो Beltran की न्यू वैकेंसी निकल के आ रही है, तो चलिए इस वीडियो में हम देखेंगे। अगर आपके पास टाइपिंग स्किल है, Stenographer की स्किल है, तो आप सभी जो इस फॉर्म को भर सकते हैं। ठीक है, संविदा पर जो है इसमें जॉब दिया जाता है। तो आइए notification के माध्यम से समझते हैं डिटेल में। तो चलिए notification को समझ लीजिए आप सभी। तो ये देख सकते हैं notification ओपन होकर के आ चुका है Beltron की तरफ से। तो ये दिनांक तीस एक दो हज़ार चौबीस को जो है ये notification निकाला गया था, Stenographer आशुलिपि हेतु ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की सूचना। तो यहाँ पर देख लीजिए इसमें जो है क्या क्या मांगा गया है। तो ये यहाँ पर स्पष्ट है, संविदा के आधार पर सेवा देने की इच्छा ten plus two pass computer तथा हिंदी, इंग्लिश, अंग्रेजी एवं Stenographer का जो है ज्ञान रखने वाले आशुलिपि अभ्यर्थी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हेतु प्रोत्साहित किए जाते हैं। दिनांक तेरह दो दो हज़ार चौबीस से निगम के परिषद वेबसाइट पर जो है आप लोग लिंक एक्टिवेट हो जाएगा, तो वहाँ से जो है आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। तो इसमें जो है क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है वो देख लीजिए। तो देखिए यहाँ पर जो है शैक्षणिक योग्यता ten plus two pass out होना चाहिए, हिंदी तथा इंग्लिश अंग्रेजी टाइपिंग एवं स्टेनो का ज्ञान होना चाहिए। उम्र सीमा जो है इसमें रखा गया है। आवेदन करने की अंतिम तिथि को जो है न्यूनतम अट्ठारह वर्ष और अधिकतम जो है फिफ्टी नाइन ईयर होना चाहिए। और उसके बाद देखिए इसमें जो है शुल्क कितना लिया जाएगा आप जब आवेदन करेंगे, तो केवल बिहार राज्य के अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए जो है दो सौ पचास रुपया रखा गया है। उसके बाद देखिए बिहार राज्य के अस्थायी निवासी के लिए जो है आरक्षित अनारक्षित महिला उम्मीदवारों के लिए जो है अढ़ाई सौ रुपया रखा गया है। उसके बाद देख लीजिए यहाँ पर जो है दिव्यांग कैटेगरी के जो होंगे उनके लिए भी जो है अढ़ाई सौ रुपया रखा गया है। सामान्य आरक्षण कोटि एवं अन्य सभी उम्मीदवारों के लिए जो है हज़ार रुपया रखा गया है। तो आप सभी जो है इस फॉर्म को भरेंगे तो आपको जो है हज़ार रुपया और अढ़ाई सौ रुपया कैटेगरी के अनुसार आपको पेमेंट करना होगा। उसके बाद चलिए यहाँ पर देख लीजिए स्टार्टिंग डेट जो रखा गया आपको तेरह दो दो हज़ार चौबीस से आप लोग जो है अप्लाई कर पाएंगे और लास्ट डेट पाँच तीन दो हज़ार तेईस रखा गया है। तो इस बीच में जो है आप लोग को अप्लाई कर देना है, ठीक है। और देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है, Bihar state electronics development corporation यानी कि ली Beltron मैन पावर एजेंसी के माध्यम से राज्य सरकार में विभागों, कार्यालय, निकायों की जो है अधियाचनाओं के विरुद्ध संविदा के आधार पर Stenographer आशुलिपि की सेवा उपलब्ध कराने के लिए जो है अभ्यर्थी को सूचीबद्ध करता है। इस हेतु इच्छुक अभ्यर्थी को रजिस्ट्रेशन किया किया जाता है तथा गुणवत्ता परीक्षा के पश्चात ही सफल अभ्यर्थी को सूचीबद्ध किया जाता है। तो ये हो गया आपका पोस्ट नेम। उसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्या-क्या कहा गया है, ठीक है।
तो यहाँ पर जो है कहा गया है सर्वप्रथम जो है अभ्यर्थी के लिए जो है एमसीक्यू का एग्ज़ाम लिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं एमसीक्यू परीक्षा एक घंटे की होगी, जिसमें साठ वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें उत्तीर्ण हेतु फिफ्टी प्रतिशत अंक जो है लाना आवश्यक होगा आप सभी के लिए। उसके बाद दूसरे लाइन में क्या कहा गया है, एमसीक्यू परीक्षा के पश्चात उचित अंतराल के बाद जो है टाइपिंग की दक्षता परीक्षा उसके उसी दिन आयोजित की जाएगी। हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों टाइपिंग जो है लिया जाएगा आप सभी को। प्रत्येक टाइपिंग परीक्षा टेस्ट के बीच जो है एक अंतराल रहेगा। उसके बाद देखिए उसी दिन हिंदी और अंग्रेजी की आशुलिपि परीक्षा ली जाएगी, जिसमें हिंदी एवं अंग्रेजी आशुलिपि की वांछित गति सत्तर वर्ड पर मिनट होगी तथा ट्वेंटी एरर की छूट दी जाएगी, यानी कि बीस गलती करते हैं तो आपको छूट दिया जाएगा। आशुलिपि अभ्यर्थी केवल हिंदी, केवल इंग्लिश तथा दोनों आशुलिपि परीक्षाओं में बैठने को स्वतंत्र होंगे। स्टेनो तथा टाइपिंग परीक्षा का मूल्यांकन केवल एमसीक्यू क्वालिफाइड अभ्यर्थी का ही होगा, किया जाएगा। ठीक है, यहाँ पर स्पष्ट कर दिया गया। उसके बाद चलिए यहाँ पर देख लीजिए, हिंदी टाइपिंग टेस्ट मंगल फॉन्ट पर होगा और उसके बाद जो है रेमिंग, रेमिंगटन गेल कीबोर्ड पर, ठीक है, और उसके बाद देख लीजिए पर जो है टाइपिंग लिया जाएगा। तो यहाँ पर स्पष्ट कर दिया गया है मंगल फॉन्ट पर जो है आप लोग को प्रैक्टिस करके जाना होगा, तो उसी सॉफ्टवेयर पर होगा। और जो है यहाँ पर दिया गया है कीबोर्ड का नाम दे दिया गया है रेमिंगटन गेल कीबोर्ड पर लिया जाएगा। ठीक है, टाइपिंग दक्षता का स्तर अंग्रेजी में न्यूनतम तीस वर्ड और उसके बाद जो है हिंदी में पच्चीस वर्ड रखा गया है। तो इस चीज़ को जो है आप लोग ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए निर्धारित दक्षता स्तर पर महिलाओं, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति अभ्यर्थी प्रत्येक स्तर के मूल्यांकन में जो है दस प्रतिशत तथा दिव्यांग अभ्यर्थी को जो है <clears throat> चालीस प्रतिशत, उसके बाद जो है पंद्रह प्रतिशत अधिमानता दी जाएगी। उसके बाद देख सकते हैं आशुलिपिक परीक्षा अंग्रेजी हिंदी के प्रत्येक अनुक्रम में मेधा सूची आधारित फाइनल जो है बनाई जाएगी तथा विभागों, कार्यालय, निकायों में जो है प्राप्त अधिचयन के विरुद्ध पैनल से जो है प्रतिनियुक्त में सौ पॉइंट आरक्षण रोस्टर के अनुसार जो है आरक्षण का लाभ दिया जाएगा। उसके बाद देख लीजिए यहाँ पर क्या कहा गया, ऑनलाइन आवेदन फॉर्म के अनुसार आवेदकों द्वारा निर्देशानुसार फॉर्म भर भरे जाएंगे एवं जो है कागजात प्रमाण पत्र अपलोड करना होगा। उम्मीदवार के फॉर्म भरने के पूर्व सावधानी बरतनी होगी। उसके बाद जो है अपूर्ण एवं गलत कागजात वर्णित स्थान पर अपलोड नहीं करने की स्थिति में भी जो आवेदन अस्वीकार कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर स्पष्ट कर दिया गया। उसके बाद देखिए समय समय पर इस संबंध में निगम के ऊपर वर्णित वेबसाइट पर जो है सूचनाएं प्रकाशित की जा सकती है। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने पर परीक्षा की तिथि, समय एवं केंद्र अंकित होगा, ठीक है। और आपका जो है हेल्प लाइन नंबर यहाँ पर देख सकते हैं दिया गया है, तो हेल्प लाइन नंबर भी देख सकते हैं। तो इस पर जो है कोई भी डाउट हो तो आप लोग जो है कॉल कर सकते हैं। तो आप लोग को क्या ध्यान में रखना है, इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए हिंदी इंग्लिश टाइपिंग है स्टेनो का, तो आप लोग इस फॉर्म को आराम से भर सकते हैं, ठीक है। तेरह से लेकर के पाँच तारीख के बीच में आप लोग को अप्लाई कर देना है। तो चलिए, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video.